नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Hemant Soren का केंद्र पर आरोप, कहा कोरोना टीका से मर रहे लोग। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कोविड टीकाकरण को लेकर केंद्र सरकार पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि केंद्र की भाजपा सरकार ने कोरोना के दौरान देश में करोड़ों लोगों को ऐसा टीका लगवाया जिसका दुष्प्रभाव साफ दिख रहा है। उन्होंने कहा है कि आज चलते फिरते लोगों की मौत हो जा रही है, बुजुर्गों को तो छोड़िए, स्वस्थ युवा भी देखते देखते मौत का शिकार हो रहे हैं। सोरेन ने रांची में मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के लाभार्थियों के बैंक खाते में रकम ट्रांसफर करने के लिए आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि भाजपा ने कोरोना का टीका बनाने वाली कंपनियों से पैसा चंदा वसूला और लोगों को जबरन ऐसा टीका लगवाया जिसकी वजह से सर्दी खांसी जैसी मामूली बीमारी में भी मौत हो रही है। उन्होंने कहा है कि हाल में हमारे एक सांसद की पत्नी का 28 साल की उम्र में मामूली बीमारी से निधन हो गया। हमारे यहाँ कांस्टेबल बहाली के लिए चल रही दौड़ में कुछ युवाओं की जान चली गई। हम इस मामले की जांच करवा रहे हैं। इसे लेकर विपक्ष के लोग हम पर आरोप लगा रहे हैं, लेकिन मेरा मानना है कि इन युवाओं की दौड़ केवल दौड़ लगाने की वजह से नहीं, इसके पीछे कोरोना टीका का दुष्प्रभाव हो सकता है। झारखंड मुख्यमंत्री मैया योजना का लाभ अब 18 बरस से। रांची के नामकुम में झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें रांची समेत पाँच जिलों से बड़ी संख्या में महिला लाभुक शामिल हुई। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए cm Hemant Soren ने बड़ी घोषणा की है। अब उनकी सरकार मैया सम्मान योजना की उम्र सीमा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष करेगी, यानी कि अब 18 वर्ष की उम्र से इस योजना का लाभ मिलेगा। उन्होंने कहा है कि महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण के लिए सरकार हर कदम उठा रही है, आगे भी सरकार उनके हित में कार्य करती रहेगी। बता दें, नामकुम के खोजा टोली का ट्रेनिंग ग्राउंड बुधवार को रांची, खूंटी, गुमला, सिमडेगा और लोहरदगा के महिला लाभुकों से खचाखच भरा हुआ था। झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की लाभुकों के चेहरे पर खुशियों के उपहार का उत्साह साफ झलक रहा था। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने इन पांचों जिलों की बहनों को मैया सम्मान योजना का तोहफा दिया है। jssc CGL का एडमिट कार्ड 17 सितंबर से। jssc CGL की परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की तारीख का ऐलान हो गया है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने पत्र जारी कर जानकारी दी है। परीक्षार्थी 17 सितंबर से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। jssc CGL की परीक्षा 21 और 22 सितंबर को होगी। आयोग की ओर से आधिकारिक घोषणा होने के बाद अभ्यर्थियों ने राहत भरी सांस ली है। बता दें, सीजीएल की परीक्षा 21 और 22 सितंबर को निर्धारित है। इस परीक्षा के माध्यम से कुल 2025 पदों को भरा जाएगा। इनमें आठ पद सहायक प्रशाखा पदाधिकारी और 335 पद कनीय सचिवालय, वहीं एक सौ बयासी पद श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी और दो सौ बावन पद प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी और पाँच पद प्लानिंग असिस्टेंट, एक सौ पंचानवे पद प्रखंड कल्याण पदाधिकारी, एक सौ पचासी पद अंचल निरीक्षक और आठ पद कनीय सचिवालय सहायक के लिए निर्धारित किए गए हैं।
Jharkhand में महिला मुंशी पद के लिए आवेदन शुरू। Jharkhand के थानों में महिला मुंशी के लिए आवेदन पत्र जारी किया गया है। डीजीपी अनुराग गुप्ता के निर्देश पर यह आवेदन जारी कर दिया गया है। आवेदन पत्र में महिला मुंशी बनने के लिए कई शर्तें रखी गई है। उन शर्तों को पूरा करने के बाद ही महिला पुलिसकर्मी थानों में मुंशी का काम कर पाएंगी। बता दें, राज्य स्तरीय महिला सम्मेलन के दौरान डीजीपी ने कहा था कि प्रत्येक शहरी थाने में महिला मुंशी की नियुक्ति होनी चाहिए। प्रयास होगा कि अगले तीन महीने में इनकी नियुक्ति की जाए। इसकी शुरुआत रांची, जमशेदपुर, हजारीबाग, बोकारो और धनबाद से होगी। डीजीपी ने कहा था कि प्रत्येक थाने में महिला थाना प्रभारी देने का भी प्रयास किया जाएगा। फॉर्म को वही महिला पुलिसकर्मी भरे जो थाना में आवश्यकता अनुसार लंबी अवधि यानी कि 12 से 14 घंटा कार्य करने के लिए तैयार हो। Jharkhand कैबिनेट की बैठक 6 सितंबर को शाम चार बजे से। Jharkhand कैबिनेट की बैठक 6 सितंबर को होगी। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग की ओर से यह जानकारी दी गई है। कहा गया है कि मंत्रिपरिषद की बैठक शुक्रवार को शाम चार बजे से Jharkhand मंत्रालय स्थित मंत्रिपरिषद कक्ष में होगी। कैबिनेट की बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री Hemant Soren करेंगे। मंत्रिपरिषद की बैठक में कई अहम फैसले लिए जा सकते हैं। बता दें, पिछली कैबिनेट की बैठक 29 अगस्त को हुई थी। उस दिन Hemant Soren की अध्यक्षता में होने वाली बैठक में चौवालीस प्रस्ताव पर मुहर लगी थी। सरकारी कर्मचारियों का महंगाई भत्ता नौ फीसदी बढ़ाने का फैसला लिया गया था। वहीं मंत्रिपरिषद की पिछली बैठक में सरकारी कर्मचारियों का महंगाई भत्ता दो सौ तीस फीसदी से बढ़ाकर दो सौ उनचालीस फीसदी कर दिया गया था। सीएम हाउस के बाहर 60 दिनों तक धारा 144 लागू। हाल के दिनों में जाकिर हुसैन पार्क की जगह विभिन्न संगठनों और दलों के द्वारा धरना प्रदर्शन, जुलूस, रैली इत्यादि राजभवन मुख्य द्वार, मुख्यमंत्री आवास, कांके रोड पर किया जा रहा है। इन कार्यक्रमों से सरकारी कामकाज में व्यवधान उत्पन्न हो और यातायात व्यवस्था प्रभावित न हो, इसके लिए एसडीओ ने संबंधित क्षेत्रों में निषेधाज्ञा जारी कर दी है। मुख्यमंत्री आवास मोराबादी के चारदीवारी से 100 मीटर की परिधि में, पुराने मुख्यमंत्री आवास कांके रोड के चारदीवारी से 100 मीटर की परिधि में, राजभवन के चार दीवारी से 100 मीटर की परिधि में, Jharkhand उच्च न्यायालय के चार दीवारी से 100 मीटर की परिधि में, नए विधानसभा के चार दीवारी से 500 मीटर की परिधि में और प्रोजेक्ट भवन नेपाल हाउस भवन के 100 मीटर की परिधि, प्रोजेक्ट भवन एचईसी धुरवा भवन के 200 मीटर की परिधि में निषेधाज्ञा लागू कर दी गई है। बांग्लादेशी घुसपैठियों पर चंपई सोरेन ने जताई चिंता। बांग्लादेशी घुसपैठियों से आदिवासियों के अस्तित्व पर खतरा मंडरा रहा है। भाजपा ही एक ऐसी पार्टी है जो बांग्लादेशी घुसपैठियों को Jharkhand से ही नहीं पूरे देश से बाहर निकालने का काम कर सकती है। उन्होंने कहा है कि घुसपैठियों के कारण आदिवासियों के गांव के गांव उजड़ जा रहे हैं। उक्त बातें पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा नेता चंपई सोरेन ने सरायकेला स्थित भाजपा कार्यालय में लोगों को संबोधित करते हुए कही है। उन्होंने कहा है कि जिस तरह से उन्हें लोगों का समर्थन मिल रहा है, यह Jharkhand ही नहीं सरायकेला में बदलाव के संकेत हैं। उन्होंने कहा है कि जिस पार्टी को खून पसीना बहाकर खड़ा किया, आज उस पार्टी ने उन्हें बेइज्जत कर दिया है।
हेमंत ने आदिवासियों को ठगा लोबिन हेम्ब्रम। भाजपा में शामिल होने के बाद पहली बार साहेबगंज पहुँचे बोरियो के पूर्व विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने मंगलवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि राज्य के आदिवासियों को सबसे ज्यादा अगर किसी ने ठगा है तो वह हेमंत सोरेन है। इस बार के विधानसभा चुनाव में जनता इसका हिसाब लेगी। बोरियो के ग्वाला मोड़ पर उन्होंने कहा है कि हम लोगों ने हेमंत सोरेन पर आस्था जताई थी, लेकिन सभी पुराने साथियों को दरकिनार कर दिया गया, मान सम्मान तक नहीं दिया। चंपाई सोरेन को मुख्यमंत्री बनाया गया, बहुत ही अच्छा उनका कार्यकाल था, लेकिन उन्हें हटाकर पुनः हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री बन गए। चंपाई सोरेन को भी भाजपा का दामन थामना पड़ा। लोबिन ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व गृह मंत्री अमित शाह से प्रभावित होकर वह भाजपा में आए हैं। झामुमो में घुटन महसूस हो रही थी, अब पहले वाला झामुमो नहीं रहा। जामताड़ा मंदिर के पास बैठे पाँच साइबर गिरफ्तार। जामताड़ा के बेना काली मंदिर से सटे मैदान में बैठकर साइबर ठगी कर रहे पाँच शातिरों को साइबर थाने की पुलिस ने दबोच लिया है। ये आरोपी जामताड़ा थाना क्षेत्र के शाहपुरा गाँव के रहने वाले सगे भाई साकिम अंसारी व रमीम अंसारी, मिहिजाम थाना क्षेत्र के बेगा गाँव का रहने वाले शाहरुख अंसारी, नारायणपुर थाना क्षेत्र के राजा भिट्ठा गाँव का रहने वाला सरफराज अंसारी और कर्माटांड थाना क्षेत्र के मटटांड का रहने वाला गुड्डू सिंह है। सभी को जेल भेज दिया गया है। बता दें, मंगलवार को इस बात की जानकारी जामताड़ा एसपी एहतेशाम वकारिब ने प्रेस में दी है। जेपीएससी अध्यक्ष का पद 22 अगस्त से खाली। Jharkhand लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का पद 22 अगस्त के बाद से खाली है। निवर्तमान अध्यक्ष नीलिमा केरकेट्टा का कार्यकाल खत्म हुए 12 दिन बीत चुके हैं, लेकिन अब तक किसी को इस पद के लिए नियुक्ति नहीं किया गया। नतीजा यह है कि कई प्रतियोगी परीक्षाओं की प्रक्रिया पूरी होने में देर हो रही है, क्योंकि कई मामलों में चेयरमैन की स्वीकृति जरूरी होती है। इसका सबसे उदाहरण ग्यारह से लेकर तेरह सिविल सर्विस की परीक्षा है। इसके मुख्य परीक्षा का आयोजन 22 से 24 जून तक हुआ था, यानी कि मेंस एग्जाम संपन्न हुए दो माह से अधिक समय बीत चुके हैं, लेकिन रिजल्ट का प्रकाशन अभी तक नहीं हुआ है। सीएम हेमंत ने सात लाख बहनों को भेजे सत्तर करोड़। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने नामकुम के खोजा टोली ट्रेनिंग ग्राउंड में आयोजित कार्यक्रम में बुधवार को सात लाख से अधिक बहनों को Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के तहत सत्तर करोड़ रुपए की सम्मान राशि दी है। सभी बहनों के खाते में एक एक हजार रुपए का तोहफा भेजा है। उन्होंने कहा है कि आपका साथ और आशीर्वाद हमें ताकत देता है, आपके उत्साह और सम्मान की बदौलत हमें ताकत मिलती है। धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा की पावन धरती दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल के रांची जिले में आयोजित कार्यक्रम में बुधवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बड़ी संख्या में रांची, खूंटी, गुमला, सिमडेगा और लोहरदगा से आई बहनों को मैया सम्मान योजना का तोहफा दिया है।
जोबा मांझी ने कहा, योजनाओं का लाभ गांवों तक पहुंचाने आई है सरकार आपके द्वार। राज्य की जनता तक विकास योजनाओं का लाभ पहुंचाने के लिए सरकार आपके द्वार कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। योजनाओं की जानकारी रखें और पूर्ण कागजात के साथ शिविर में पहुंचकर लाभ उठाए। उक्त बातें सिंहभूम की सांसद जोबा मांझी ने कही है। सांसद जोबा मांझी ने बुधवार को सुदूर कुदड़ी प्रखंड के बिरकेल पंचायत अंतर्गत प्रखंड कार्यालय परिसर में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में ग्रामीण लाभुकों को संबोधित कर रही थी। सांसद ने कहा, सरकार ने समाज के हर तबके के उत्थान के लिए योजनाएं बनाई है, जरूरत है योजनाओं की सही लाभ लेने की। उन्होंने सर्वजन पेंशन योजना, मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना, सावित्रीबाई फुले समृद्धि योजना, अबुआ आवास योजना, गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना का उल्लेख करते हुए ग्रामीणों से लाभ लेने की अपील की है। पीएम मोदी 15 को आएंगे जमशेदपुर, तीन वंदे भारत की सौगात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 सितंबर को जमशेदपुर के दौरे पर आने वाले हैं। वे टाटा नगर रेलवे स्टेशन से नए वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत करेंगे। तीन वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत होगी। इसके तहत टाटा पटना, टाटा ब्रह्मपुर और देवघर बनारस वंदे भारत ट्रेन को पीएम मोदी हरी झंडी दिखाएंगे। इसको लेकर टाटा नगर रेलवे स्टेशन से ही सारी ट्रेनों को पीएम मोदी हरी झंडी दिखाएंगे। बता दें, टाटा नगर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर टाटा ब्रह्मपुर ट्रेन और प्लेटफॉर्म नंबर तीन से टाटा पटना ट्रेन को हरी झंडी दिखाएंगे। Jharkhand में अब सी टेट को भी मान्यता। मानदेय वृद्धि, ईपीएफ का लाभ देने सहित विभिन्न मांगों को लेकर 28 अगस्त को शिक्षा मंत्री के साथ Jharkhand राज्य सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा के साथ हुए समझौते का सहमति पत्र बुधवार को जारी कर दिया गया है। इसके तहत सहायक आचार्य पद पर नियुक्ति में सी टेट की मान्यता इस शर्त पर देने की सहमति बनी है कि पारा शिक्षकों को इस पद पर नियुक्ति के बाद तीन वर्ष के भीतर या पहले अवसर में जे टेट परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। समझौता पत्र के अनुसार पारा शिक्षकों को ईपीएफ का लाभ मिलेगा। राज्य सरकार द्वारा नियोक्ता का अंशदान अधिकतम उन्नीस सौ पचास रुपये अथवा जो अनुमान्य हो राज्य सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। साथ ही पारा शिक्षकों के अंशदान की राशि उनके मानदेय से नियमानुसार कटौती की जाएगी। हालांकि इसका लाभ वित्त विभाग एवं कैबिनेट की स्वीकृति के बाद ही मिलेगा। रांची में गहना साफ करने के नाम पर ठगी। राजधानी रांची में सोना चांदी गहने साफ करने का झांसा देकर ठगी करने वाले गिरोह एक बार फिर से सक्रिय हो गए हैं। ताजा मामला रांची के चुटिया थाना क्षेत्र का है, जहां एक महिला से दो ठगों ने सोना चमकाने के नाम पर कंगन और गले का हार ठग कर फरार हो गए। दोनों ठगों का चेहरा सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गया। बता दें कि चुटिया थाना क्षेत्र के रहने वाले एक बुजुर्ग दंपति से बुधवार को दो ठगों ने लाखों रुपए के गहने की ठगी कर ली है। बिहार सरकार से रिटायर कर्मी अजय कुमार और उनकी पत्नी फूलबदन देवी दोनों ही चुटिया थाना क्षेत्र के रहने वाले हैं। बुधवार को दो व्यक्ति उनके घर आए और दोनों ने कहा है कि वे लोग मार्बल और टाइल्स को चमकाने का काम करते हैं। कंपनी की तरफ से उन्हें घर भेजकर उनका प्रोडक्ट का प्रचार करने को कहा गया है। धन्यवाद।